तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। कल मैंने जो कहानी सुनाई थी उस कहानी के टाइटल में मैंने लिखा था, यानी जो टाइटल लिखा जाता है कि दाढ़ी को लेके वो महिला टॉन्ट करती थी। अच्छा, कहने को मैंने कह दिया, टाइटल में लिख दिया, लेकिन उस चीज़ का जिक्र मैंने कभी कहानी में किया नहीं। तो कई लोगों ने बड़े फ़नी फ़नी कमेंट किए कि भैया आपकी कहानी का टाइटल पढ़ने के बाद मैं दाढ़ी बस कटवाने ही वाला था, क्लीन सेव होने वाला था, लेकिन पूरी कहानी को तीन बार सुना, उसमें कहीं जिक्र ही नहीं हुआ। तो ये मेरी गलती थी, चूँकि था तो दाढ़ी का जिक्र, लेकिन मैं करना भूल गया। दरअसल वो जो महिला थी उस महिला को अपने पति से छुटकारा पाना था, तो छुटकारा पाने के लिए अब कुछ कर नहीं सकती थी, तो कभी कहती कि, कि बाल कटवा लो, कभी कहती कि दाढ़ी क्लीन सेव करवा लो, जबकि जानती थी कि महिला कि उसका पति जो है वो एक सरदार है और सरदारों के लिए केस कटवाना, पग हटवाना, ये तमाम चीज़ें लगभग मौत पसंद करेंगे, लेकिन ये चीज़ें नहीं करेंगे। इसलिए जानबूझ के ऐसे ऐसी चीज़ों को कहना, ऐसी ऐसी चीज़ों को करवाना कि दाढ़ी कटवा लो, तुम्हारी दाढ़ी नहीं अच्छी है, ताकि अगला खुद परेशान हो जाए, परेशान होने के बाद झगड़ा करे, झगड़ा करने के बाद मौका मिल जाए, मौका मिलने के बाद ये होगा फिर छोड़ने का एक बहाना। तो आजकल कुछ रिश्ते ऐसे भी ख़त्म किए जाते हैं जानबूझ के प्लान करके कि आपको पहले उकसाया जाएगा कि आप ये गलती करो, फिर जब आप गलती कर दोगे तो फिर उस गलती को लेके आपके सामने अगला खुद मासूम बन जाएगा, आपको ही गिल्ट फील कराया जाएगा कि आप ही गलत हो। फिर जब आप खुद ही गलत हो जाओगे अपनी ही नज़रों में तो सामने वाला कहेगा कि भैया अब तुम गलत हो, तुम जाओ। तो एक बड़ा ही इमोशनल और हनी ट्रैप होता है। और कुछ समझदार लोग होते हैं जो ऐसे ट्रैपों में नहीं फंसते, जिसे तिरिया चरित्र कहा जाता है। कुछ लोग बेचारे फंस जाते हैं, तो धन से भी जाते हैं, धर्म से भी जाते हैं, जान से भी जाते हैं, जहान से भी जाते हैं। तो यही था दाढ़ी वाला, उसमें बाकी और कुछ था नहीं, मुझे लगा आज आपको बता देना चाहिए। अब आते हैं आज की कहानी का रुख करते हैं। और आज की कहानी की बात करूँ तो आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जिस कहानी के दो पहलू हैं, दोनों पहलू में अंजाम सेम है, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों पहलुओं को सुनने के बाद पूरी कहानी की जो नज़र है और आपका देखने का जो नज़रिया है वो बदल जाएगा। तो सीधा सीधा इस कहानी का रुख करते हैं और इस कहानी की शुरुआत होती है साल 2018, जून का महीना, गर्मी का दिन, 23 तारीख। दिल्ली में एक जगह है दिल्ली छावनी, बेसिकली वहाँ पे कुछ आर्मी का भी है, तो वहीं से थोड़ी दूर पे दिल्ली छावनी वो जगह। उसी जगह से लगभग दोपहर के एक बज के अट्ठाईस मिनट की बात है, पुलिस कंट्रोल रूम में एक फ़ोन जाता है। फ़ोन करने वाला शख्स बताता है कि यहाँ पे साहब एक डेड बॉडी पड़ी हुई है। अब डेड बॉडी का जैसे जिक्र हुआ, पुलिस वाले फ़ौरन भागे भागे पहुँचे। पहुँचने के बाद जब देखते हैं तो एक लगभग 30 से 35 साल की बेहद खूबसूरत महिला वहाँ पे ज़मीन पे लहूलुहान पड़ी है। अब रोड था, चलता फिरता। अब जैसे ही पुलिस वाले देखते हैं कि रोड किनारे लहूलुहान हालत में एक महिला पड़ी है, तो शुरुआत में यही लगा कि शायद किसी गाड़ी ने ठोंक दिया होगा। बहरहाल अभी ये भी टेंशन थी कि महिला जिंदा है या मर गई, चूँकि खून अभी ताज़ा ताज़ा निकल रहा था। हाल में ही किसी ने देखा था, तुरंत फ़ोन कर दिया। लिहाजा पुलिस वाले सबसे पहले उस महिला को लाते फांदते हैं और नज़दीक के हॉस्पिटल लेके भागते हैं, इस उम्मीद में कि शायद जान बच जाए। पहुंचते हैं, डॉक्टर चेक करते हैं, लेकिन इससे पहले कि कोई इलाज होता, कोई दवा दारू होती, वो महिला रास्ते में ही दम तोड़ चुकी थी। अब ये चीज़ जब पुलिस वाले देखते हैं कि महिला की एक तरह से लाश ही मिली, उसके बाद हॉस्पिटल लेके गए, उसने दम तोड़ा, तो उन्हें भी लगा कि एक्सीडेंटल डेथ है। चलो अब इस महिला के बारे में पता करते हैं, परिवार वालों को डेड बॉडी सौंप देंगे, बता देंगे कि आपके घर की महिला का रोड एक्सीडेंट में मौत हो गई। अब पुलिस वाले जब ये चीज़ सोचते हैं, सोचने के बाद अब यूँ ही था कि अब मामला बंद करना है, लेकिन इसी दौरान अब चूंकि हॉस्पिटल डेड बॉडी गई थी तो थोड़ा बहुत पैकिंग वगैरह करना था, बॉडी से जो खून वगैरह भी रिस रहा था वो भी रोकना था। तो जब डॉक्टर ये तमाम चीज़ें करने लगते हैं, कुछ रोकने का जुगाड़ करते हैं, तो इसी दौरान जो महिला थी उसकी गर्दन को हिलाया जाता है, यानी एक साइड सर पे पट्टी हुई, फिर ये हुआ कि दूसरी साइड, तो गर्दन एक साइड थी, उसके बाद जब दूसरी साइड लुढ़की तो लुढ़कने के बाद डॉक्टर ने कुछ देखा और उसे देखने के बाद डॉक्टर की एक तरह से पूरे इस केस को समझने का जो नज़रिया था वो बदल गया। दरअसल उस महिला के गर्दन पे एक कट का निशान था। अब जैसे ही कट का निशान देखते हैं, फ़ौरन लगता है कि ये तो मामला दूसरा है, क्योंकि एक्सीडेंट में ऐसे कट। फ़ौरन पुलिस को इत्तला किया गया कि आप जिस मामले को एक्सीडेंट समझ रहे थे वो तो कुछ और ही लग रहा। पुलिस भी भागी भागी पहुंची, फिर से चेक किया तो जब गर्दन को पुलिस वाले चेक करते हैं, साथ ही डॉक्टर जब चेक करते हैं और कट सेक्शन और क्रॉस सेक्शन जो कुछ था उसको जब चेक करते हैं तो पता चलता है कि इस महिला की गर्दन को किसी धारदार हथियार से काटा गया है और इस महिला की जो डेथ है वो एक्सीडेंटल नहीं, किसी ने प्री प्लान मर्डर किया है। अब ये चीज़ जैसे ही पुलिस वाले देखते हैं तो पूरा का पूरा केस तो बदल गया। अब तक तो ये था कि एक्सीडेंट हुआ है, मामला छोटा सा, लेकिन अब ये तो मामला मर्डर का निकला। लेकिन अब सवाल ये था कि एक चलते फिरते बेहद हाई प्रोफाइल जगह पे, जहाँ पे सारी व्यवस्थाएं चकाचौंध है, दोपहर की बात है, ऐसा भी नहीं है कि रात का माहौल था, जहाँ पे हमेशा कोई ना कोई आता जाता रहता है, तो वहाँ पे ऐसे कोई कत्ल अगर किया और महिला वहाँ पे तड़प तड़प के मरी तो फिर किसी ने देखा क्यों नहीं? ये हो कैसे सकता है? पुलिस वाले थे किसी सवाल के पीछे परेशान कि कत्ल हो गया दिन दहाड़े एक सड़क पे, हाईवे के पास, हाईवे पे ही डेड बॉडी मिली, तभी लगा कि एक्सीडेंट, और किसी ने कत्ल करते देखा नहीं, तो फिर ये कत्ल हुआ कैसे? और दूसरा सबसे बड़ा सवाल कि मरने वाली महिला है कौन? अब पुलिस वाले इन्हीं दो सवालों के पीछे पड़ते रहते हैं, अपने तरीके से जांच पड़ताल करते रहते हैं। एक बज के अट्ठाईस मिनट पे कॉल आया था, हॉस्पिटल पहुंचते पहुंचाते दो बज गए, तीन बजे तक ये चीज़ें क्लियर हो गई कि हाँ ये एक्सीडेंट नहीं है, ये मर्डर है। पुलिस वाले अब जांच पड़ताल में जुटे हैं, छानबीन कर रहे हैं। लेकिन इसी दौरान लगभग साढ़े चार बजे की बात है, एक जगह है नारायण पुलिस स्टेशन। इसी नारायण पुलिस स्टेशन में एक शख्स आता है। आने के बाद अपना परिचय देता है और कहता है कि सर, मेरा नाम अमित द्विवेदी है और मैं आर्मी में, इंडियन आर्मी में मेजर हूँ। अब पुलिस वाले जब ये बात सुनते हैं तो वो भी बड़ा तवज्जो देते हैं, बैठाते हैं, पूछते हैं क्या हुआ। उसके बाद ये आदमी बताता है कि मेरी जो बीबी है सुबह से निकली है और अभी तक लौट के नहीं आई, उसका फ़ोन भी स्विच ऑफ है और मुझे लग रहा है कि शायद कुछ हो गया, इसलिए मुझे अपनी बीवी की मिसिंग कंप्लेन दर्ज करवानी है। पुलिस वाले ये चीज़ सुनते हैं, मामला एक मेजर का। फ़ौरन पुलिस वाले कहते हैं कि आप अपनी बीवी का नाम, डिस्क्रिप्शन, साथ ही तस्वीर और क्या पहन के गई थी, तमाम चीज़ें भेजिए। मेजर साहब तमाम चीज़ें लेके गए थे, तमाम चीज़ें पुलिस वालों के पास छोड़ देते और कहते हैं कि साहब जल्द से जल्द खोजिए। पुलिस वाले फ़ौरन खोजबीन शुरू करते हैं। सबसे पहले इस महिला की तस्वीर को आसपास के सभी थानों में भेजते हैं, पता करने के लिए कि कोई ऐसा दिखे किसी भी बस स्टैंड पे, किसी भी रेलवे स्टेशन पे या फिर कहीं और, तो आप हमें इत्तला करें। इधर जब पुलिस वाले तस्वीरें भेजते हैं तो ये तस्वीर वायरल होते होते अलग अलग थानों में सर्कुलेट होते होते पहुंच जाती है इस बराड़ स्क्वायर जो जगह थी जहाँ पे ये सब कुछ हुआ था, वहाँ पे जो थाना लगता था वहाँ पे, वहाँ पे भी गई। मेजर साहब ने इधर सारी डिटेल बताई थी कि ये पहना था, ये नहीं पहना था। पुलिस वालों ने जब डिटेल मैच करवाई तो संजोग से दोनों डिटेलें मैच हो गई, यानी जो डेड बॉडी मिली थी। इधर मेजर साहब ने अपनी बीवी शैलजा के बारे में जो कुछ बताया था, पहनावा ओढ़ावा, कपड़ा, सारी चीज़ें, वो तमाम चीज़ें मैच हो गई। फ़ौरन मेजर साहब को इत्तला किया गया कि एक ऐसी डेड बॉडी मिली है, आप आइए पहचान कीजिए। मेजर साहब भागे भागे पहुँचे, देखा तो महिला कोई और नहीं, इनकी बीवी शैलजा ही थी। अब ये चीज़ जब मेजर साहब देखते हैं तो एक तरह से बदहवास कि उनकी बीवी तो निकली थी हॉस्पिटल के लिए, अब ये क्या, उसकी डेड बॉडी मिली और ऐसी हालत में। फ़ौरन पुलिस वाले कहते हैं कि अब आप मर्डर का मुकदमा दर्ज करवाइए अज्ञात लोगों के खिलाफ। मेजर साहब ने मुकदमा दर्ज करवा दिया। इसके बाद अब पुलिस वाले जांच पड़ताल शुरू करते हैं। सबसे पहले पूछते हैं कि ये महिला कहाँ गई थी, क्या हुआ था उस पूरे दिन। तो जब ये सवाल मेजर साहब से पूछा गया, जो अमित द्विवेदी जी थे, जब उनसे पूछा गया तो फिर अमित द्विवेदी बताते हैं कि मेरी जो पत्नी है शैलजा, सुबह लगभग दस बजे ये कह के निकली थी कि वो जा रही है जो हम लोग का आर्मी बेस हॉस्पिटल है वहाँ पे कुछ इलाज करवाने। उसकी एड़ी में कुछ दर्द था, कुछ तकलीफ़ थी, इसलिए हॉस्पिटल गई और तब से फिर कुछ घंटे मैंने इंतज़ार किया, लेकिन जब शाम हो गई वो लौट के आई नहीं, तो मैंने दो ढाई बजे से फ़ोन करना शुरू किया। फ़ोन उसका तब से स्विच ऑफ। अब स्विच ऑफ कई घंटे तक रहा तो मैं परेशान हो गया। उसके बाद मैं पुलिस स्टेशन आ गया। इससे ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं। पुलिस वालों ने जब ये बात सुनी तो कहा ठीक है, आप बताइए कि आपका हॉस्पिटल कहाँ है जहाँ वो जाती हैं। उसके बाद वो बताते हैं, पुलिस की टीम वहाँ पहुँची। पहुँचने के बाद जब वहाँ पता किया तो पता चला हाँ शैलजा यहाँ आई तो थी, लेकिन इत्तेफाक से आने के बावजूद भी शैलजा ने कोई इलाज नहीं करवाया था। आई, उसके बाद किसी का फ़ोन आया, उसके बाद वो बाहर निकल गई और कुछ लोगों ने देखा कि एक वाइट कलर की होंडा सिटी थी, उस कार में बैठती और उसी के साथ चली जाती है।
अब पुलिस वाले जब ये चीज़ सुनते हैं तो पुलिस वाले के जहन में तरह तरह के ख्याल कि होंडा सिटी में कोई आया होगा। तो दो ही चीज़ें हो सकती हैं। अगर होंडा सिटी के बारे में इस अमित द्विवेदी को पता होगा, इसका मतलब कोई रिलेटिव था, और अगर नहीं पता तो इसका मतलब मामला कुछ दूसरा है। सबसे पहले जब पुलिस वालों ने अमित द्विवेदी से पूछा कि क्या आप किसी होंडा सिटी के मालिक को जानते हैं, कोई ऐसा है आपके पहचान में जो होंडा सिटी से चलता हो, तो अमित द्विवेदी ने साफ मना कर दिया और कहा नहीं, मैं किसी को नहीं जानता। इसके बाद पुलिस वालों ने फिर होंडा सिटी के बारे में पता करना शुरू किया, साथ ही इस महिला के कॉल डिटेल को खंगाला। तो इत्तेफाक देखिए कि कॉल डिटेल में भी लास्ट नंबर जो था उस जहाँ पे रहते थे आर्मी क्वार्टर के, वहाँ की मेड का था। मेड से पूछा गया तो मेड ने बताया कि हाँ, मैम ने फ़ोन किया था और मैम ने बस यही कहा था कि साहब को खाना खिला देना, मुझे आने में देर हो जाएगा। अब पुलिस वालों को लगा कि ये क्या, एक तरफ होंडा सिटी में किसी के साथ गई, लास्ट कॉल हुआ भी तो वो भी सिर्फ एक मेड का, तो अब होंडा सिटी किसकी थी यही पता करना है। साथ ही अब एक काम करते हैं, फिर से क्राइम सीन पे पहुंचते हैं और एक बार फिर से पूरे क्राइम सीन को चेक करते हैं, क्या पता कोई सबूत, कोई गवाह, कोई सुराग मिल जाए। इसके बाद अगले दिन पुलिस वाले क्राइम सीन पे पहुंचते हैं। अब पुलिस वाले जब क्राइम सीन पे पहुंचते हैं तो इतनी ही देर में चूँकि चलता फिरता रोड था और अब तक ये मामला थोड़ा सा मीडिया और बाकी सोशल मीडिया के माध्यम से फैल चुका था, तो ये पूरी खबर भी पुलिस वालों से सर्कुलेट होते होते आम पब्लिक में पहुंच गई। अब पुलिस वाले जब अगले दिन क्राइम सीन पे पहुंचे तो वहाँ पब्लिक का जमावड़ा। संजोग से अमित द्विवेदी भी गया था, वो भी देखने की क्या हुआ था क्राइम सीन पे, क्या मिल जाए। तो पुलिस वाले अब जब क्राइम सीन को, फॉरेंसिक वाले क्राइम सीन को बाकायदा चेक कर रहे हैं, अमित भी वहाँ इधर उधर कर रहा, कुछ देखने की कोशिश कर रहा। इसी दौरान अमित की नज़र एक शख्स पे पड़ती है। अमित को वो देखता है, अमित उसको देखता है। अमित कुछ कहने की कोशिश करता है, लेकिन इससे पहले कि अमित कुछ कह पाता, कुछ समझ पाता, वो शख्स उस भीड़ में खोता चला गया और अचानक से गायब। इसके बाद अमित पुलिस वालों के पास जाता है और कहता है कि साहब बहुत परेशान मत होइए, मुझे पता है कि कातिल कौन है। पुलिस वाले फिर सन, ये क्या, अब तक इसे कुछ पता ही नहीं था। अचानक से क्राइम सीन पे आने के बाद जो केस पुलिस और फॉरेंसिक नहीं सुलझा पा रही, एक मेजर कह रहा है कि मुझे पता चल गया। पुलिस वाले कहते हैं कि बताइए कौन है। उसके बाद एक नाम लेता है और कहता है कि निखिल राय हांडा, और निखिल राय हांडा ही इस केस में इन्वॉल्व है। पुलिस वाले पूछते हैं कैसे, तो कहता है बस आप चेक कीजिए। इसके बाद पुलिस वाले निखिल हांडा की लास्ट लोकेशन, उसकी कॉल डिटेल और उसके बारे में जब पता करते हैं तो पता चलता है कि हाँ, जो निखिल हांडा है इस इलाके में देखा भी गया, उसके पास वाइट कलर की होंडा सिटी भी है और उसका जो नंबर है वो नंबर इस मरने वाली शैलजा के कॉन्टैक्ट में भी था। अब एक तरफ होंडा सिटी का होना, दूसरी तरफ लास्ट लोकेशन का मिलना, पुलिस वालों को लगा कि हो सकता है मेजर साहब जो कह रहे हैं वो बात सही हो। इसके बाद फिर तलाश शुरू हुई। अच्छा, इधर जब पुलिस वाले सर्विलांस पर लगाते हैं उस शख्स का नंबर, तो पता चलता है कि वो तो बदमाशी कर रहा, यानी नंबर को मैनिपुलेट कर रहा है, इधर उधर लोकेशन बदल रहा, यानी ज़रूर दाल में कुछ काला है। इसके बाद पुलिस वालों ने अब अपने मुखबिरों का सहारा लिया, मुखबिरों को एक्टिव किया। एक्टिव करने के बाद जब पता किया तो संजोग से इसकी लोकेशन मेरठ निकली। पुलिस की एक टीम मेरठ गई। मेरठ जाने के बाद इसको गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करके थाने लाया और जब पूछताछ शुरू की तो शुरुआत में तो इसने इधर उधर की सारी बातें बताई, लेकिन अंत में पूरी जांच पड़ताल में दो थ्योरी निकल के सामने आई और दोनों एक दूसरे के जस्ट अपोजिट। दरअसल जब पूछताछ हुई तो जो थ्योरी निकल के सामने आई उस थ्योरी में इस निखिल हांडा ने बताया, और जहाँ से कहानी शुरू हुई, ये कहानी पहुँच जाती है साल 2009 में, जब मेजर अमित द्विवेदी और उनकी पत्नी शैलजा द्विवेदी की शादी हुई थी। शैलजा द्विवेदी देखने में बेहद खूबसूरत, मेजर अमित भी पाने के बाद बेहद खुश थे। शादीशुदा ज़िंदगी आगे बढ़ी, दोनों का एक बच्चा हुआ। लेकिन जिस हिसाब से शैलजा की खूबसूरती थी, वो कहीं ना कहीं अपनी खूबसूरती के दम पे कुछ नेम, कुछ फेम, कुछ शोहरत कमाना चाहती थी। अलग अलग जगहों पे उसने पार्टिसिपेट किया, अलग अलग कैंपों से वो जुड़ी रही, कुछ ह्यूमन हेल्प करते थे, कुछ एनिमल हेल्प करते थे, ऐसी चीज़ों से जुड़ी रही। इस वजह से भी उसको अच्छा खासा नेम फेम मिलने लगा। अलग अलग कंपटीशन उसने ब्यूटी के खेले, कई कंपटीशन ऐसे थे जो उसने जीते भी, इस वजह से भी उसका नाम हुआ। लेकिन धीरे धीरे जब वक्त बढ़ने लगा, इसी दौरान जब इधर मेजर अमित तैयारी कर रहे थे, यानी इनकी ट्रेनिंग थी, तो इसी ट्रेनिंग के दौरान इनकी मुलाकात निखिल हांडा से होती है। मुलाकात होने के बाद दोनों की दोस्ती, इत्तेफाक देखिए कि दोनों एक बार एक साथ पोस्टेड भी हो गए। अब ट्रेनिंग के दोस्त थे, उसके बाद जब एक साथ पोस्टेड हुए तो दोनों के बीच दोस्ती और गहरी, एक दूसरे के घर आना जाना शुरू हुआ। और इसी आने जाने के दौरान शैलजा की खूबसूरती के आगे जो निखिल था एक तरह से दम तोड़ने लगता है, चाहने लगता है कि चाहे जैसे करके अब शैलजा मेरी हो जाए। कुछ दिन तक इधर उधर जाल बुनता है, बातचीत करने की कोशिश करता है, दोस्ती करने की कोशिश करता है। शैलजा भी फ्रैंक थी, दोस्ती कर लेती है, नंबर एक्सचेंज हो जाता, बातचीत भी शुरू। लेकिन अब निखिल का मन था कि दोस्ती हो गई, बातचीत हो गई, सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन अभी मुझसे शादी भी कर ले। लेकिन इधर ये खुद भी शादीशुदा था। अब लगातार ये शादी की कोशिशें करने लगा। अब जब कोशिशें करने लगा तो फिर शैलजा भी अब पीछा छुड़ाने लगी इधर से उधर। इस दौरान क्या हुआ कि दोनों की पोस्टिंग भी अलग अलग हो गई। तो जो निखिल था उसकी पोस्टिंग कहीं और, इसकी पोस्टिंग दिल्ली अमित की। तो दिल्ली में ही ये तैनात, उधर वो कहीं और तैनात। इसके बावजूद भी उसने पीछा नहीं छोड़ा, लगातार आता, चक्कर लगाता, लगातार बातचीत करने की कोशिश करता, लगातार ट्राई पे ट्राई करता रहता। और अंत में जब उसे लगा कि शायद अब ये नहीं मानेगी, तो फिर उसने प्लान किया कि अब मैं कत्ल कर दूंगा। इसके बाद पूरे प्लान के तहत उसने फ़ोन किया। फ़ोन करके तेईस तारीख को उसने बुलाया। बुलाने के बाद फिर उसको गाड़ी में बैठाता है, वहाँ पे लेके जाता है। जाने के बाद जिद करता है कि मुझसे शादी करोगी या नहीं।
शैलजा हर बार की तरह इस बार भी मना करती है और जब मना करती है तो अंत में फिर ये गुस्से में आता है और आने के बाद कत्ल कर देता है चाकू मार के। कत्ल करने के बाद उस बॉडी को अपनी होंडा सिटी कार में डालता है, डालने के बाद लेके निकलता है। निकलने के बाद फिर उस रास्ते पे यूं फेंकता है ताकि लगे कि एक्सीडेंट हुआ। अब एक थ्योरी जब पुलिस वालों के सामने ये आई तो इसी के बाद एक दूसरी थ्योरी निकल के सामने आई और ये थ्योरी कुछ पब्लिक ओपिनियन थी और कुछ ऐसे सर्कमटेंसेस थे जिस वजह से मानना पड़ा। दरअसल एक दूसरी थ्योरी जो निकल के सामने आई वो थ्योरी ये कहती थी कि निखिल हांडा लगातार जब ट्राई कर रहा था तो कहीं ना कहीं जो शैलजा थी वो भी मान गई थी। शैलजा लगातार बात करना चाहती थी, लगातार रिलेशन पे भी रहना चाहती थी, लेकिन शादी नहीं करना चाहती थी। इधर ये जो निखिल राय हांडा था वो रिलेशन में था, प्यार मोहब्बत थी, इसलिए वो चाहता था कि अभी शादी कर ले, शादीशुदा ज़िंदगी आगे बढ़ाए। इसी बात को लेकर इन दोनों के बीच उस दिन तकरार हुई, दोनों एक दूसरे के साथ मिलने ही गए थे, सारा प्लान भी हुआ था। तकरार के बाद जब उसने शादी करने से इनकार किया तो फिर निखिल हांडा ने कत्ल कर दिया। अब ये दोनों थ्योरी जब निकल के सामने आई तब यहीं से परिवार भी शामिल होने लगा। दरअसल ये जो शैलजा थी, ऐसा नहीं था कि किसी मामूली घर की थी। शैलजा भी, शैलजा के जो भाई थे सौरभ कालिया, वो कारगिल के एक तरह से हीरो थे कारगिल की लड़ाई में, तो उनका भी नाम था, उनकी भी शोहरत थी, उनकी भी पूरे समाज में, पूरे देश में इज्जत। कारगिल के वीरों की तो ऐसे भी क्या ही इज्जत बताएं आपको, हम लोग पूछते हैं, आप भी पूछते हैं। उन्होंने फिर मीडिया से मुखातिब होना सही समझा। उन्होंने फिर सारे मामले को क्लियर किया और उन्होंने कहा कि मेरी बहन का कोई रिलेशन नहीं था, हाँ ये लड़का परेशान ज़रूर करता था। उसके बाद फिर एक चीज़ और सामने आई कि ये शादी करने की बात छोड़ी, ये खुद भी शादीशुदा था, इसकी इसी पंतनगर स्टेडियम के पास गर्लफ्रेंड भी थी। उसी गर्लफ्रेंड से ये मिलता था, उसी गर्लफ्रेंड से इसी जहाँ पे इसने ये पूरा crime किया था बराड़ स्क्वायर पे, वहाँ पे अपनी गर्लफ्रेंड से मिलता था। इस लोकेशन के बारे में इसको जानकारी थी, इसीलिए इसने अपनी ज़िद में उस जगह को चुना। कत्ल करने के बाद ये भागा। भागने के बाद फिर ये सबसे पहले अपने घर वालों को बताता है, कहता है कि हाँ मैंने कत्ल कर दिया, अब क्या करें। कुछ लोग सजेशन देते हैं कि तुम भाग जाओ, कुछ लोग सजेशन देते हैं कि एक काम करो, तुम आर्मी के सामने सरेंडर कर लो, आप पुलिस के सामने करोगे तो ज़्यादा दिक्कतें होंगी। लेकिन इसे अपनी नौकरी की भी टेंशन थी, चूँकि ये खुद भी मेजर था और कत्ल करने के इल्ज़ाम में इसकी नौकरी चली जाती है, सस्पेंड हो जाता। इसलिए ये चाह रहा था कि किसी बड़े वकील से मिल लूँ ताकि ये मामला सुलझ जाए और मेरी नौकरी और मेरी रिपुटेशन और मेरा नाम कहीं ख़राब ना हो। लेकिन इससे पहले कि ये कुछ ऐसा कर पाता, पुलिस वाले इसे दबोच लेते हैं। तो थ्योरी कई निकल के सामने आई और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो शायद सुलझाना बाद में नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि बात दोनों में हुई। अब एक लड़का है, उसने लड़की को फ़ोन किया, हो सकता है लड़की परेशान होकर दोबारा कॉल बैक कर दे कि भैया क्यों परेशान कर रहे हो, लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड नहीं मिल सकता। रिकॉर्ड में यही रहेगा कि दोनों ने बात की थी, इस नंबर से भी फ़ोन गया, उस नंबर से भी फ़ोन गया। तो ये चीज़ें अपने आप में बाद में टेंशन का सबब बनती हैं। बहरहाल अभी ये मामला कोर्ट में है और पटियाला जो हाउस कोर्ट है उसने साल 2019 लगभग 17 जनवरी की तारीख दी थी और कहा था कि इस केस में सुनवाई होगी और इसके ऊपर इन्हीं संबंधित धाराओं के तहत मुकदमा चलाया जाएगा। तो फिर देखते हैं क्या होता है, अगर कुछ सज़ा वगैरह होगी तो आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन अपने आप में बड़ी अजीब सी कहानी थी कि एक आदमी जो एक महिला के प्यार में पागल था, जब वो मना करती थी इस हिसाब से कत्ल कर देता है।
अब आते हैं कल का सवाल जो मैंने आपसे पूछा था, उसका रुख करते हैं। और कल का मेरा सवाल था कि महाभारत की लड़ाई में जो संजय थे उनको दिव्य दृष्टि मिली थी, तो यह दिव्य दृष्टि कहाँ से मिली थी और क्यों मिली थी? तो इसके बारे में कई लोगों ने जवाब दिया और जवाब ये है कि एक महर्षि थी वेदव्यास जी, वो जब जानते हैं कि सब होने वाला है तो ये लोग कहते हैं, संजय तो नहीं लेकिन जो धृतराष्ट्र और उनकी पत्नी गांधारी थी, ये दोनों कहते हैं कि कैसे हमें पता चलेगा कि क्या हो रहा क्या नहीं। तो फिर कहते हैं कि काम करते हैं, आपको दिव्य दृष्टि देख ले दे देते हैं। तो पहले दिव्य दृष्टि धृतराष्ट्र को मिलने वाली थी, लेकिन धृतराष्ट्र ने जब थोड़ा सा सीन एक तरह से देखा तो उन्होंने मना कर दिया कि मैं अपने बेटों का कत्ल यूं नहीं देख सकता, इसलिए ये दिव्य दृष्टि फिर संजय को मिली ताकि संजय अपने मुंह से थोड़ा कम शब्दों में मीठे स्वर में बताएं कि महाभारत के युद्ध में हो क्या रहा। और ये वरदान संजय को ऐसा नहीं था कि आजीवन मिला था, ये वरदान बस पूरे उस महाभारत के काल तक मिला था कि महाभारत जितने दिन चलेगा उतने दिन तक। तो इस सवाल का जो सही जवाब दिया है वो जवाब दिया है मीनू जी हैं अरुणाचल प्रदेश से, कृष्ण कुमार जी हैं, ए पी सिंह जी हैं, हीरालाल जी हैं, सकत्तर सिंह जी हैं और मनमोहन पुन्नी जी हैं। तो आप तमाम लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, तो आप तमाम लोगों को दिल से शुभकामनाएं। अब आते हैं आज का सवाल पूछते हैं और आज का सवाल आपके लिए बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाएगा। आमतौर पर अगर आप किसी high court, lower court, supreme court की सुनवाई सुने तो या तो वहाँ की लोकल भाषा में होता है, और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में तो सिर्फ इंग्लिश चलती है, ये भी देश का दुर्भाग्य ही है। लेकिन आज के टाइम में अगर एक ऐसे वकील के बारे में पूछूं आपसे जो संस्कृत में पूरा बहस करते हैं, संस्कृत में चार्जशीट अपनी जो भी उनकी वकालतनामा वगैरह देना होता है सब संस्कृत में, बहस भी संस्कृत में। इसको लेके कई बार कई जजेस को दिक्कत हुई, लेकिन संस्कृत इतनी सम्मानजनक भाषा कि जज भी बेचारे क्या बोले। तो ये कौन है, कहाँ के हैं और ये ख्याल इनको क्यों आया कि संस्कृत में मुझे बहस करनी है, और अच्छे खासे वकील हैं, ऐसा नहीं कि कभी कभार। तो अगर आपको इनके बारे में कुछ पता हो तो आप कमेंट करके बताइएगा, नहीं पता हो तो कल का इंतज़ार कीजिएगा, मैं आपको बताऊंगा। साथ ही ऐसी वीडियो देखने के लिए, ऐसी कहानी सुनने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।